हेलो गाईज, वेलकम बैक टो मैं चैनल, वेलकम टो फिनांस मार्किट, वेलकम टो अनदर वीडियो गाईज इस वीडियो के अंदर हम सब बात करने जा रहे हैं Yes Bank Limited से रिलेटिड, लेटेस्ट अपडेट दोस्तों Yes Bank से जुड़ी हुई मैं आपको एक खबर बताऊंगा जो कि बहुत इंपोर्टेंट है, आप सब लोगों को जानना अगर आप Yes Bank के अंदर इंट्रेस्ट रखते हैं या Yes Bank के अंदर आप शेर होल्डर हैं, आपको पता होना चाहिए सबसे पहले आपसे दो रिक्वेस्ट करूँगा, पहली रिक्वेस्ट यह है कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लिजे, ताकि आने वाली हर वीडियो की आप तक नोडिफिकेशन डारेक्ली पहुँचे और आप सबसे पहले उसे देख पाएं दूसरी रिक्वेस्ट यहींगी दोस्तों कि डीमेट अकाउंट ओपिन कराना है तो आप स्टॉक में आप ओपिन करा सकते हैं उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक डॉप किया गया है, उस लिंक को क्लिक करें और simple तरीके से account आप open करा सकते हैं बिना किसी problem के अब बात करते हैं दोस्तों अपने topic की yes bank limited yes bank limited से related एक बहुत बड़ी ख़बर निकल के आई है दोस्तों कल 21 तारीक को Friday के दिन तो सबसे पहले तुम्हें आप लोगों के सामने Friday के दिन के कारोबार की इस्थथी को share करना चाहूंगा और जानने को कोशिश करेंगे कि किस तरीकी की इस्थथी रही है Friday वाले दिन है ना तो आएए देखते हैं Friday वाले दिन की opening होती है दोस्तों 16.00 से उससे पहले वाले दिन ये close होता है 15.75 पे 16.00 पे open होने के बाद 15.30 का low बनाता है और 16.10 का high बनाता है दोस्तों lower circuit लगा था 15.00 का और upper circuit लगा था 16.50 का और ये close हुआ है 15.55 पे NSE के उपर जो की 0.20 पॉइंट डाउन है अपने last closing price के respect में यानि 1.27 परसेंट डाउन है अपने last closing price के respect में अब हम total volume की बात करें तो Friday वाले दिन 14.62,22,743 यानि 146.2 मिलियन इतनी quantities trade हुई है ये इतना huge volume trade हुआ है अब देख सकते हैं 52 week low है दोस्तों 5.65 का और 52 week high है 87.30 का दोस्तों market capitalization के बात करेंगे तो 38,960.38 करोर है face value अगर आप देखें तो 2.00 है बीटा अगर आप चेक करेंगे तो negative है minus में है 0.17 इंडस्टी का PE valuation अगर आप देखेंगे तो 25.69 है delivery percent के अगर हम बात करें दोस्तों तो NAC के उपर 38.48 percent के security wise delivery percent उठाई गई है वही अगर आप delivery अगर आप BAC में देखेंगे तो 46.95 percent है अप्रॉक्समेट 47 percent है इसका मतलब जानते है आप इसका मतलब यह होता है कि यहाँ पर जो total volume आपको देख रहा है उस total volume का उतना percent जितना percent में आपको बताया जिसकी NAC के उपर या BAC के उपर 47 percent के आसपास है तो इस total volume का 47 percent जब निकालेंगे तो जो भी आपके फास figure आएगा उतनी quantities लोगों ने खरीद करके अपने demate count में store कर लिया है अब यह हो सकता है कि वो long term के लिए खरीद रहे है हो या short term के लिए हो it's all up to them अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर return percentage की तो yes bank ने एक हपते के अंदर जो return percent show किया है वो है plus में है 8.73 percent एक महीने के अंदर 5.56 percent का return show किया है तीन महीने के अंदर 43.18 percent negative return है 6 month में minus 55.45 percent है और एक साल का अगर देखें तो 76.19 percent है negative है अब बात करते हैं दोस्तों technicals की तो किस तरीके की इसकी situation है कहाँ पर resistance कहाँ पर support है moving averages की भी बात कर लेते हैं सबसे पहले moving averages की बात करें तो यह 5 दिन के moving average जो की 15.30 है जिसके उपर यह bullish है 10 days के moving average जो की 15.40 है जिसके उपर यह bullish है 20 days के moving average की बात करें तो 13.92 है जिसके उपर भी यह bullish है 50 days का moving average 20.09 है जिसके उपर यह bearish है और 100 days के moving average 23.63 है जिसके उपर यह bearish है और lastly 200 days का moving average जो की 34.94 है जिसके उपर भी bearish है आप देख सकते हैं कि उपर की तरफ अगर बढ़ेगा तो इसको resistances phase करने पड़ेंगे पहला resistance phase करना होगा 16.00 पे second level of resistance जो इनको phase करना पड़ेगा वो 16.45 पे और third level of resistance जो है 16.80 के उपर है अगर ये किसी तरीके से नीचे अगर आता है तो इसको पहला support मिलेगा 15.20 पे और second support मिलेगा उसके नीचे 14.85 पे और third support इसको मिलेगा 14.40 के उपर टेक्निकली अगर हम देखें तो ये अभी न bullish है न bearish है ये neutral position पे है आप लोगों से news के बारे में बात करने जा रहा हूं तो बहुत ध्यान से सुनिएगा यहां पे दोस्तों बात यह है कि Yes Bank Limited जो है अपने इसका जो primary business है उस primary business के उपर ये बहुत ज़्यादा concerned है और primary business को ये बहुत ज़्यादा expand करना चाता है और मजबूत करना चाता है इस्पेशली जो clients हैं उनको faith दिलाना चाता है अपने bank के existence के उपर और उसको मजबूत करना चाता है एक capital के तुरू तो उसको एक बहुत बड़ा capital चाहिए इस process को accommodate करने के लिए तो इसके लिए ये अपने चोटे चोटे firms को बेच रहा है ताकि इसके पास बहुत बड़ा amount हो और उस बहुत बड़े amount से ये अपने losses को bear कर पाए और NPS को handle कर सके तो उसी के recording यहाँ पर हो यह रहा है कि Yes Bank की अपनी two एक subsidies थी Yes Bank mutual funds से related यानि Yes Bank AMC यानि Asset Management Company अपनी Asset Management Companies दोस्तों वो हर उस बैंक की होती है जैसे HDFC है उसकी भी एक AMC मतलब एक arm है उसी तरीके से यहाँ पर Yes Bank की एक AMC थी यानि Asset Management Company वो इसके अलबाए एक Yes Trustee Limited YTL करके है इन दोनों को 100% यह sell out कर रहा है अपने equity shares को बेच रहा है और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पर Yes Bank को एक capital मिले और दूसरी चीज़ यह है बेचने के पीछे का कारण यह है कि यहाँ पर Yes Bank इन दोनों firms को manage नहीं कर पा रहा है इसको profitable नहीं बना पा रहा है जितना चाहिए उतना profitable नहीं बना पा रहा है और इसकी जो value है asset की वो year by year degrade हो रही है तो इन्होंने समझा कि बेटर समझा कि इसको बेच दो और जो इसका primary business है उसके उपर focus करे और उसको मजबूत करे तो उसी से जुड़ी हुई यह article है ध्यान से आप एक एक चीज़ सुनें देखिए दोस्तों यहाँ पर है यह कि former goldman fund manager acquires Yes Bank mutual fund business goldman fund manager जिनका नाम है प्रशान्थ खेमका ठीक है यह जो है Yes Bank के mutual funds वाले दोनों इन बिजनेसे को Yes Trusty Limited और Yes Bank AMC दोनों को खरीद रहे हैं दोनों के equity shares 100% इन्हीं को बेचा जा रहा है आप देख सकते हैं आप पे former goldman sachs fund manager प्रशान्थ खेमका दोस्तों प्रशान्थ खेमका आपको पता होना चाहिए White Oak Investment Management Limited यह इन्ही की company है इनके अंदर इसके अंदर 99.99% की stake ही hold करते हैं जी हाँ White Oak Investment Management Limited इसके अंदर प्रशान्थ खेमका जी का 99.99% stake है और यहाँ पे प्रशान्थ खेमका जी का 99.99% stake है तो obviously आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे 99% stake जो है GPL के अंदर White Oak Investment Management Limited hold करता है तो आप एक-एक चीज़ दिहान से सुनें क्योंकि मैं चीज़ें इदर उदर बोल जाओंगा तो बेटर होगा कि एक-एक चीज़ें आपको समझाओं ठीक है starting से ओके We hereby inform the stock exchanges that the bank on August 21st 2020 executed a definitive agreement for the sale of 100% of equity shareholder of yes asset management limited and yes trustee limited both wholly owned subsidies to GPL finance and investment limited दोस्तों GPL finance and investment limited basically यह White Oak को नहीं बेचा जा रहा है यह बेचा जा रहा है GPL finance and investment limited GPL finance and investment limited के अंदर 99% की stake hold करती है White Oak investment management private limited अब White Oak investment management private limited के अंदर 99.99% की stake है प्रशान्थ खेमका जीगी आपको देहान से बात समझ में आ रही है I hope कि आपको समझ में आ रही है के अंदर 99.99% की stake प्रशान्थ खेमका जी की है तो आप एक तरीके से कह सकते हैं कि प्रशान्थ खेमका जी के पास ही सब कुछ यही beneficial है यह beneficiaries है आगे देखते हैं खेमका founded his boutique investment management यह 2017 के अंदर बनाई गई थी इसका मतलब इसको बनाया गया था ओके बिफोर सेटिंग अप इस ओन शॉप यह वास दीफ इन्वेस्टमेंट ओफिसर और लीट पोर्फोलियो मैनेजर और जी एस इंडिया equity at Goldman Sachs asset management from 2017 to 2017 and global emerging market equity from 2013 to 2017 अब दोस्तों यहाँ पे लिखा है the transaction is subject to requisite regulatory approvals दोस्तों यह जो कुछ process हो रहा है जो कुछ यह sale buy हो रहा है इससे related जो transaction है उसको अभी requisite regulatory approval मतलब यह हुआ कि उसको एक approval मिलना बाकी है proper documents के साथ right financial details were not disclosed और यह कितने में बेचा जा रहा है इस सब तो चीज़ें अभी तक disclosed नहीं हुई है आगे कुछ होगा तो आपको बदाय जाएगा यहाँ पे banks का कहना है कि mutual fund business से जो 30 revenue create हुआ था fiscal year 2020 के अंदर वो मात्र 33 lakh रुपे था 33 lakh रुपे yes bank AMC is the asset management company of yes mutual fund and yes trustee is the trustee of mutual fund यह दोस्तों आपको पता होना चाहिए और एक चीज़ और है यहाँ पे yes bank AMC यानि YAMC की जो asset value है under management वो मात्र 50 crore की रह गई है कहाँ 2000 crore हुआ करती थी और कहाँ यह 50 crore की बची है तो एक देख सकते हैं कि value इसकी depreciate हो रही है और इसी depreciation की वज़े से यहाँ पे yes bank ने इस तरीके का decision लिया है ताकि वो अपने business पे अपने main business के उपर वो concentrate कर सके है और उसको better बना सके, strong बना सके, faithful बना सके और यह एक बढ़िया bank था, एक top class का bank था और यह degrade क्यों हुआ वो आपको अच्छे समय एक अलग से separate video के अंदर जरूज बताऊंगा So this is all about this video, I hope you liked it If you have to ask any question or if you want to suggest your idea regarding this, let me know in comment section If you haven't subscribed my channel, please do so and press the bell like nearby that so that you'll be notified every time when I upload new videos And take care guys, see you in my next video, goodbye